नमस्कार साथियों, क्या हाल चाल आप सबके। साथियों, आज हम कविता लेकर आए हैं। कविता का शीर्षक है स्त्रियां, और इसको लिखा है अनामिका ने, और नारी विमर्श के ऊपर हमेशा लिखती आई हैं। नारी विमर्श मतलब famenism, और नारियों की, स्त्रियों की आज़ादी के ऊपर उनको जो स्थान दिया जाना था समाज में, वो अभी तक नहीं मिल पाया है। प्रत्येक क्षेत्र में अगर हम देखें, कभी खबरों में, न्यूज़पेपर में, जगह जगह अपमानित होती हैं स्त्रियां, तो उनके बारे में ये कविता है। और ये कविता इतनी सुंदर तरीके से लिखी गई है साथ ही मुझे लगा कि ये आपको ज़रूर पढ़कर सुनानी चाहिए। बीच बीच में कठिन शब्द हैं और मैं समझाने का प्रयास ज़रूर करूंगा, लेकिन कविता बहुत आसान है। आप कहीं ना कहीं संपर्क ज़रूर कर पाएंगे यदि आपको साहित्यिक ज्ञान है तो। तो कविता पढ़ते हैं, शुरू कर रहा हूँ मैं, ध्यान से सुनिएगा, धैर्य रखिएगा। पढ़ा गया हमको जैसे पढ़ा जाता है कागज़ बच्चों की फटी कॉपियों का, चना जोर गरम के लिफाफे के बनने से पहले। देखा गया हमको जैसे कि कुफ्त हो उन्नींदें, देखी जाती है कलाई घड़ी अलसुबह अलार्म बजने के बाद। तो क्या कहा जा रहा है साथियों, कुफ्त का मतलब क्या होता है पहले ये देख ली। कुफ्त का मतलब होता है थोड़ा या थोड़ी, उनींदे मतलब नींद से भरी हुई। देखी जाती है कलाई घड़ी अलसुबह अलार्म बजने से पहले, अलसुबह मतलब तड़के, सुबह, ठीक है, इस प्रकार से हमें देखा गया, ठीक है। सुना गया हमको ज्यों ही उड़ते मन से, सुना गया हमको ज्यों ही उड़ते मन से, मतलब सुनी सुनाई बातों पर विश्वास कर लेते हैं लोग कि वो लड़की ऐसी थी, है ना। ये बातें होती हैं ना, किसी के बारे में जानते नहीं हम कि वो उसकी लड़की ये कर रही है, उसके साथ घूम रही थी, सुनी सुनाई बातों पर विश्वास, चाहे उसका कोई कोई दोस्ती हो, ऐसे कोई है ना, वो नहीं घूम घूम नहीं सकती बस। सुना गया हमको ज्यों ही उड़ते मन से, जैसे सुने जाते हैं फिल्मी गाने सस्ते कैसेटों पर ठसाठस ठुसी हुई बस में। क्या करारा व्यंग किया है साथियों, इतना करारा कर दिया कि मतलब मज़ा आ गया भाई, मतलब बहुत सच्चाई बयान कर दी है इन्होंने। ऐसी कविताएं ही मैं हमेशा लाता हूँ। आगे क्या लिख रही हैं, भोगा गया हमको बहुत दूर के रिश्तेदारों के दुख की तरह। एक दिन हमने कहा हम भी इंसान हैं, हमें कायदे से पढ़ो एक एक अक्षर, जैसे पढ़ा होगा बीए के बाद नौकरी का पहला विज्ञापन। देखो तो ऐसे जैसे कि ठिठुरते हुए देखी जाती है बहुत दूर जलती हुई आग। सुनो हमें अनहद की तरह, जैसे वो धार्मिक जो जिसमें खो जाता है इंसान, वो संगीत की बात होती है अनहद। सुनो हमें अनहद की तरह और समझो जैसे समझी जाती है नई सीखी हुई भाषा।
इतना सुनना था कि अधर में लटकती हुई एक अदृश्य टहनी से, इतना सुनना था कि अधर में लटकती हुई एक अदृश्य टहनी से टिड्डियाँ उड़ी और रंगीन अफवाहों, रंगीन अफवाहें चीखती हुई चींची, दुष्चरित्र महिलाएँ दुष्चरित्र महिलाएँ किन्हीं सरप्रस्तों के दम पर फूली फैली अगर दत्त जंगल लताएँ, खाती पीती सुख से उबी और बेकार बेचैन आवारा महिलाओं का ही शगल है जे कहानियाँ और कविताएँ। फिर जे उन्होंने थोड़े ही लिखी हैं, कनखियाँ इशारे फिर कनखी, बाकी कहानी बस कनखी। मतलब लोग इन कानों से जो सुनते हैं किसी के बारे में वैसी ही धारणा किसी लड़की के बारे में बनाई जाती है, चाहे उस लड़की की कोई कोई गलत बात ना ही भी हो, लोग फिर भी उसको बदनाम करते हैं। बहुत कुछ कहा जा रहा है साथियों। हे परम पिताओ परम पुरुषो, बख्शो बख्शो अब हमें बख्शो। तो कैसी लगी कविता साथियों, कमेंट करके ज़रूर बताना। नारी विमर्श famenism के ऊपर लिखी गई कविता है, बहुत अच्छी कविता थी साथियों जी। और ये पंक्तियाँ आई ना बीच में कि इतना सुनना था कि अधर में लटकती हुई एक दृश्य टहनी से टिड्डियाँ उड़ी और रंगीन अफवाहें चीखती हुई चींची, दुष्चरित्र महिलाएँ दुष्चरित्र महिलाएँ किन्हीं सरपस्तों के दम पर फूली फैली अगर दत्त जंगल लताएँ, खाती पीती सुख से उबी और बेकार बेचैन आवारा महिलाओं का ही शगल है जे कहानियाँ और कविताएँ। किस प्रकार से बदनाम किया जाता है समाज में, कहानियों में। तो साथियों कैसी लगी कविता ज़रूर बताना। मिलते हैं अगली कविता में जब हम कोई और टॉपिक लेकर आएंगे। नारी विमर्श के ऊपर लिखी गई कविता थी ये, और हम ऐसी कविताएं अक्सर अपने चैनल पर स्थान देते हैं इसको, इस प्रकार की कविताओं को। और अनामिका कविता, अनामिका कवयित्री की कविता थी ये। और भी बहुत सारी कविताएं इन्होंने लिखी हैं स्त्री विमर्श के ऊपर, लेकिन ये गहराई वाली कविता थी और ज़्यादा मैं गहराई में जाना भी नहीं चाहता हूँ। आप समझ रहे हैं, अपने इर्द गिर्द जो देखते हैं वही हम इस कविता में देख रहे हैं। तो मिलते हैं अगली कविता में। ध्यान साथियों, ध्यान रखिएगा अपना, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।